राधे कृष्णा। चलिए मैं एक कमेंट यहाँ पर लेता हूँ। वो कमेंट आपके लिए बहुत काम का है। आपकी पिगमेंटेशन को तेज़ी से ठीक करने के लिए वो कमेंट बहुत ही आवश्यक है। तो कमेंट किया है मुस्कान ने, ठीक है, मुस्कान, एक प्यारे सी स्माइल। उन्होंने कहा है thank you so much sir, मैंने कुछ दिन स्टेरॉइड क्रीम यूज़ कर ली थी जिससे मुझे उसके साइड इफ़ेक्ट हो गए थे। इन्होंने स्टेरॉइड क्रीम यूज़ की जिसके उन्होंने साइड इफ़ेक्ट हो गए। अब इन्होंने सर्च किया होगा कि स्टेरॉइड क्रीम के साइड इफ़ेक्ट को कैसे ठीक करें। यूट्यूब ने मेरी वीडियो रिकमेंड कर दी। आगे ही लिखती हैं, बट आपके बताए तरीके से मैंने कोकोनट प्लस सलाइवा, जो मैंने आपको सुबह सुबह के नंबर में बता रखा है, कोकोनट और सलाइवा, यानी कि आप कोकोनट लीजिए, आपको जो भी कोकोनट मिल रहा है, वो सूखा वाला गीला वाला, उसको आप थोड़ा सा तोड़ लीजिए, उसको चबा लीजिए अच्छे से, उसको हाथ पे थूक लीजिए अपने, और वो जो मटेरियल है ना वो वो लार प्लस सलाइवा का जो भी वो रस निकला है उसको लगा के अपने पूरे चेहरे पर लगा लीजिए, ठीक है। और देसी घी का यूज़ किया, मेरी स्किन पहले से भी ज़्यादा क्लियर हो गई है। Thank you, thanks a lot sir. नीचे कमेंट करती हैं अली मोजी, अली मोइज़, डियर प्लीज़ ज़रा डिटेल से बता दो स्टेरॉइड का क्या क्या साइड इफ़ेक्ट हुआ था, मैं भी बहुत ज़्यादा परेशान हूँ स्टेरॉइड के साइड इफ़ेक्ट से। देखिए कितना बुरी तरह से इफ़ेक्ट करता है। अगला कमेंट, अगला कमेंट जस्ट इसी के नीचे है, मेरी भी स्टेरॉइड यूज़ करने से, मेरी भी मेरी भी स्टेरॉइड क्रीम यूज़ करना बंद करते हुए दो ईयर हो गए हैं और जिस जगह रेड था वहाँ जगह ब्लैक हो गई है मेलाज्मा की तरह। हम्म अब देखो इन्होंने स्टेरॉइड क्रीम को दो साल से बंद कर रखा है और वो जो जगह है ना वो काली हो गई है जहाँ से वो रेड हुआ था, लेकिन आपने देसी घी नहीं लगाया। आपका क्या नाम है? उमा, उमा बाटी लुहार, चलो जो भी नाम है, उमा बाटी लुहार है इनका नाम। तो क्या आपने उस जगह पर देसी घी नहीं लगाया? हम तो आपको पिछले चार साल से बोल रहे हैं कि यार देसी घी लगाया करो आप। देसी घी से तीन से छः महीने में वो जो काला निशान है आपका क्लियर हो जाएगा वो, और पूरी तरह से क्लियर हो जाएगा हंड्रेड परसेंट। तो आप क्यों नहीं लगा रहे हैं आप उसको? मुझे बहुत आश्चर्य है इस चीज़ का कि आप क्यों नहीं लगाते हैं उस चीज़ को। मेरे चैनल पर लाखों ऐसे कमेंट पड़े हुए हैं, जैसे मैंने भी कमेंट पढ़ा है इन मुस्कान जी का कि हाँ, कि मैंने स्टेरॉइड लगाया था उससे मेरा चेहरा ख़राब हो गया, आपके बताए अनुसार मैंने देसी घी लगा लिया और देसी घी लगाने में मेरा पूरा चेहरा क्लियर हो गया। अच्छा, इन्होंने समय तो नहीं बताया कि कितना समय इनको लगा, क्या चेहरा इनका काला हुआ कि नहीं हुआ। मुस्कान, अगर आप वीडियो देख रही हैं, है ना, तो आप प्लीज़ नीचे कमेंट करके डिटेल बता दीजिए सभी लोगों को कि आपने क्या किया था, आपका चेहरा कैसे ख़राब हुआ था, आपने कौन सा क्रीम लगाया था, कितने महीने लगाया था, क्या साइड इफ़ेक्ट हुआ था उसका, घी लगाने से आपको पहले क्या हुआ, कौन सा घी आप लगा रही हैं, सब कुछ आप प्लीज़ डिटेल में बता दीजिए ताकि बाकी जो लोग हैं उनको मदद मिल सके।
क्योंकि देखिए जो मैं कह रहा हूँ, चलो मेरी बात पर तो भरोसा है, लेकिन जब आप लोग कमेंट करते हैं ना नीचे, तो आपकी बात पर वो जो भरोसा होता है वो स्ट्रोंग हो जाता है। आपके कमेंट से कई लोगों को मदद मिलेगी, तो प्लीज़ आप नीचे कमेंट कर दीजिए अगर आप ये मैसेज देख रही हैं तो, या फिर आप में से कोई और जिसको घी से फ़ायदा हुआ है वो प्लीज़ नीचे कमेंट कर दीजिए। उनका चेहरा कैसे ख़राब हुआ था वो बता दीजिए, कैसे ठीक हुआ वो बता दीजिए, तो कई लोगों को मदद मिलेगी इस चीज़ के लिए। तो देसी घी लगाने का मैं आपको तरीका बता देता हूँ। देसी गाय का देसी घी रात को सोते हुए लगाना है आपको। मैंने पिछली वीडियो में बताया था, कल की वीडियो में बताया था मैंने आपको कि ऐसे ऐसा लगाना है। वो कोकोनट और लार का मैंने आपको बता दिया सवेरे सवेरे। इसके साथ में विटामिन सी 500 सौ एम जी दिन में 3 बार, सुबह दोपहर शाम 3 टाइम। याद रखिए 2000 एम जी आप पर डे ले सकते हैं, मैं आपको 1500 एम जी दे रहा हूँ। साथ में पनीर की रेसिपी मैंने आपको बताई थी, एक दिन छोड़ के एक दिन वो लेना है, ठीक। इसके अलावा जो मैंने आपको जूस बताया था, नीम प्लस धनिया प्लस पुदीना प्लस नींबू प्लस काला नमक, आप ये जूस बना के ले सकते हैं। बहुत अमेजिंग इफेक्ट आपको होंगे फेस पर, ठीक है। और जहाँ तक मुझे लगता है कि आपका चेहरा 3 महीने के अंदर अंदर फिर से निखार आना शुरू हो जाएगा। जो बचता है ऊपर दिए हुए नंबर पे आप कॉल करें, appointment लगवाएं और अपने पिगमेंटेशन से मुक्ति पा लें। हमारे यहाँ से कई पेशेंट हैं जिनको पिगमेंटेशन पूरी तरह से ख़त्म हो चुका है, जो कि लौट कर नहीं आया है। मैं आपके साथ में कमेंट शेयर कर दूंगा उन लोगों के जिनका भी पिगमेंटेशन ठीक हुआ है, ठीक है, ठीक हो रहा है, या फिर ऐसे लोग जिन्होंने पहले ट्रीटमेंट छोड़ दिया था, अभी दोबारा वो ट्रीटमेंट शुरू कर रहे हैं, तो अगली वीडियो आपकी उस पर आएगी। चैनल को सब्सक्राइब करके अवश्य जाना, और यार बिना कहे वीडियो को आप लाइक कर दिया करो, आप लाइक नहीं करते हैं। कोई परेशान है तो उनके साथ में वीडियो शेयर कीजिए, कोई अगर स्टेरॉइड क्रीम लगा रहा है तो उनके सामने वीडियो शेयर कीजिए। मैं प्रार्थना करूँगा कि आप सब लोग स्वस्थ रहें, परमात्मा सभी का भला करे।